नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with Raj में स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को डीएलएड चतुर्थ सेमेस्टर गणित के पवन की बुक के बहुविकल्पीय प्रश्नों का मॉक टेस्ट कराऊंगा। तो इसके लिए मेरे वीडियो को एंड तक देखिए और यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए देखते हैं मॉक टेस्ट का पहला क्वेश्चन। तो देखिए पहला क्वेश्चन है, साइन थीटा बराबर वन अपान रूट टू हो तो थीटा का मान होगा। साइन थीटा बराबर एक बटे अंडर रूट टू हो तो थीटा का मान होगा। तो देखिए चार ऑप्शन दिए हुए हैं, चारों ऑप्शन में से आपको सही ऑप्शन चुन करके 25 से 30 सेकंड में तुरंत बताना है। तो देखिए पहला ऑप्शन है इसका, देखिए जीरो डिग्री, दूसरा ऑप्शन है तीस डिग्री, तीसरा ऑप्शन है पैंतालीस डिग्री और चौथा ऑप्शन है नाइन्टी डिग्री। तो देखिए इसका जो सा ऑप्शन है सही हो जाएगा 45 डिग्री। देखिए साइन जो साइन में जो है एक बटे अंडर रूट टू जो है ये 45 डिग्री का मान होता है। तो यहाँ पर देखिए साइन थीटा जो है इस तरीके से साइन थीटा बराबर लिख लेंगे साइन 45 डिग्री और फिर जो है साइन 45 डिग्री लिख करके फिर यहाँ पर देखिए साइन साइन हटा देंगे तो यहाँ पर थीटा बराबर हो जाएगा 45 डिग्री। तो इस प्रकार से जो है थीटा का मान 45 डिग्री आ जाएगा, यानी कि इसका जो सा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है one minus sine square A और फिर देखिए दूसरे ब्रैकेट में है one plus tan square A का मान होगा, यानी कि इसका मान बताना है। तो देखिए पहला ऑप्शन है इसका जीरो, दूसरा ऑप्शन है एक, तीसरा ऑप्शन है दो और चौथा ऑप्शन है कास ए। तो देखिए इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे, तो यहाँ पर देखिए one minus sine square A बराबर होता है देखिए कास स्क्वायर है, यानी कि इसकी जगह पर लिख लेंगे कास स्क्वायर ए और उसके बाद फिर one plus tan square A बराबर होता है सेक स्क्वायर ए। सेक यहाँ पर देखिए गड़बड़ हो गया है, यहाँ पर one minus sine square A हो जाएगा कास स्क्वायर ए और उसके बाद फिर देखिए बीच में गुणे का चिन्ह है तो यहाँ पर गुणा लगाएंगे और फिर one plus tan square A बराबर हो जाएगा सेक स्क्वायर ए। तो इस प्रकार से लिख लेंगे और उसके बाद फिर देखिए जो सेक होता है वो कास का उल्टा होता है और कास जो है वो सेक का उल्टा होता है, तो इन दोनों की जगह पर एक को चेंज कर लेंगे, यानी कि जैसे कास स्क्वायर ए को चेंज करेंगे तो यहाँ पर one upon sec square A इस तरीके से लिख लेंगे और फिर इंटू यहाँ पर हो जाएगा सेक स्क्वायर ए, और फिर यहाँ पर देखिए सेक से सेक कट जाएगा और फिर यहाँ पर वन बच जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेलन के वक्र पृष्ठ का सूत्र होता है, बेलन के वक्र पृष्ठ का सूत्र होता है। तो देखिए इसका पहला ऑप्शन है टू पाई आर एच, दूसरा ऑप्शन है टू पाई एच, तीसरा ऑप्शन है two pi R H square, फिर चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इसका जो आ ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, बेलन के वक्र पृष्ठ का सूत्र होता है टू पाई आर एच। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, शंकु की तिरछी ऊंचाई होती है, शंकु की तिरछी ऊंचाई होती है। तो देखिए इसका पहला ऑप्शन है एल स्क्वायर बराबर एच प्लस आर, फिर दूसरा ऑप्शन है H square plus R square, फिर तीसरा ऑप्शन है एल बराबर under root H square plus R square, और फिर चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इसका जो सा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, एल बराबर under root H square plus R square, यानी कि शंकु की तिरछी ऊंचाई का फार्मूला क्या हो जाएगा, एल बराबर under root H square plus R square, यानी कि इसका जो सा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक लंब वृत्तीय बेलन के आधार का क्षेत्रफल नौ पाई सेंटीमीटर है तो उसके आधार का व्यास होगा, यानी कि लंब वृत्तीय बेलन के आधार का क्षेत्रफल यहाँ पर दिया हुआ है और आधार का व्यास बताना है। तो देखिए पहला ऑप्शन है इसका दो सेंटीमीटर, दूसरा ऑप्शन है तीन सेंटीमीटर और तीसरा ऑप्शन है छः सेंटीमीटर और चौथा ऑप्शन है चार सेंटीमीटर। तो देखिए इसका जो सा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा छः सेंटीमीटर। देखिए यहाँ लंब वृत्तीय बेलन के आधार का क्षेत्रफल दिया हुआ है, तो देखिए आधार का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर, यहाँ पर इस तरीके से पाई आर स्क्वायर बराबर देखिए दिया हुआ है नौ पाई, इस तरीके से लिख लेंगे। तो यहाँ पर देखिए पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा और फिर यहाँ पर आर बराबर देखिए हो जाएगा अंडर रूट नौ, और अंडर रूट नौ का यानी कि वर्गमूल निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर त्रिज्या देखिए आ जाएगी तीन। और जो व्यास होता है यहाँ पर व्यास पूछा गया तो जो व्यास होता है वो व्यास त्रिज्या का दो गुना होता है, तो यानी कि इस तीन का अगर दो गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। तो इस प्रकार से इसका जो सा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि आधार का जो व्यास है वो कितना हो जाएगा, छः सेंटीमीटर। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक लंबवृत्तीय बेलन की ऊंचाई छः सेंटीमीटर तथा त्रिज्या तीन सेंटीमीटर है तो बेलन का आयतन होगा। तो देखिए पहला ऑप्शन है इसका चौवन घन सेंटीमीटर, दूसरा ऑप्शन है देखिए चौवन पाई घन सेंटीमीटर, तीसरा ऑप्शन है एक सौ आठ घन सेंटीमीटर और चौथा ऑप्शन है एक सौ आठ पाई घन सेंटीमीटर।
तो देखिए इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, चौवन पाई घन सेंटीमीटर। तो देखिए इसमें जो है फार्मूला कौन से लगाएंगे, लंब वृत्तीय बेलन का आयतन, क्योंकि यहाँ पर जो है बेलन का आयतन पूछा गया है। तो देखिए लंब वृत्तीय बेलन का आयतन जो होता है वो क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच। तो यहाँ पर देखिए पाई आर स्क्वायर एच इस तरीके से फार्मूला लगा देंगे। तो यहाँ पर पाई का मान देखिए रखना नहीं, क्योंकि सभी में पाई दिया हुआ, तो यहाँ पाई का मान नहीं रखना है, यहाँ पर आर का मान रख लेंगे और पाई को ऐसे ही लिख लेंगे। तो देखिए आर का मान कितना हो जाएगा, तीन, तो यहाँ पर तीन का स्क्वायर कर लेंगे, यानी कि यहाँ पर सीधे से नौ लिख लीजिए और उसके बाद एच, एच दिया हुआ है छः, तो यहाँ पर छः लिख लीजिए। अब यहाँ पर देखिए छः नवाई चौवन हो जाएगा, यानी कि चौवन पाई घन सेंटीमीटर इसका आयतन हो जाएगा, यानी कि इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक बेलनाकार बर्तन की त्रिज्या आर तथा ऊंचाई पाँच आर है, उसका वक्र पृष्ठ होगा। एक बेलनाकार बर्तन की त्रिज्या आर तथा ऊंचाई पाँच आर है, उसका वक्र पृष्ठ होगा। तो देखिए इसका पहला ऑप्शन है दस पाई आर स्क्वायर वर्ग इकाई, दूसरा ऑप्शन है दस पाई स्क्वायर वर्ग इकाई और तीसरा ऑप्शन है पाँच पाई आर स्क्वायर वर्ग इकाई और चौथा है पाई आर स्क्वायर वर्ग इकाई। तो देखिए बेलन के वक्र पृष्ठ का फार्मूला होता है टू पाई आर एच। तो यहाँ पर देखिए two pi R H formula इस तरीके से लगा देंगे, टू पाई आर एच। अब यहाँ पर देखिए त्रिज्या दी हुई है आर और ऊंचाई दी हुई है पाँच आर. तो यहाँ पर देखिए टू लिखेंगे, पाई को पाई रहने देंगे और आर की जगह पर आर लिखेंगे और एच की जगह पर क्या लिखेंगे, पाँच आर, क्योंकि ऊंचाई जो है वो पाँच आर दी हुई है। अब यहाँ पर देखिए पाँच का गुणा दो में करेंगे तो पाँच दूना दस हो जाएगा और दस, और यहाँ पर देखिए पाई है तो पाई लिखेंगे और उसके बाद फिर देखिए आर का आर से गुणा करेंगे तो आर स्क्वायर हो जाएगा, यानी दस पाई आर स्क्वायर वाला ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, यानी कि इसका जो आ ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है इकतालीस नंबर, युगपत समीकरणों का हल निकालने के लिए किस विधि का उपयोग किया जाता है? युगपत समीकरण का हल निकालने के लिए किस विधि का उपयोग किया जाता है? तो देखिए पहला ऑप्शन है विलोपन विधि, दूसरा ऑप्शन है प्रतिस्थापन विधि, तीसरा ऑप्शन है आ व बा दोनों और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं।
तो देखिए इसका जो सा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, आ व बा दोनों। देखिए युगपत समीकरणों को विलोपन विधि से भी हल किया जाता है और प्रतिस्थापन विधि से भी हल किया जाता है। तो इसका जो सा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि तीन मेज और पाँच कुर्सी का मूल्य एक हज़ार रुपये है और पाँच मेज और दो कुर्सी का मूल्य नौ सौ सत्तर रुपये है तो एक कुर्सी तथा एक मेज का पृथक पृथक मूल्य होगा। तो देखिए पहला ऑप्शन है कुर्सी देखिए एक सौ दस रुपया, मेज एक सौ पचास रुपया। फिर दूसरा ऑप्शन है कुर्सी एक सौ साठ रुपया, मेज एक सौ तीस रुपया। और फिर तीसरा ऑप्शन है कुर्सी एक सौ दस रुपया और मेज एक सौ अस्सी रुपया। और फिर चौथा ऑप्शन है ज्ञात नहीं किया जा सकता। तो देखिए इसका जो आ ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। एक कुर्सी का दाम एक सौ दस रुपये होगा और एक मेज का दाम एक सौ पचास रुपया होगा। देखिए इसको सॉल्व कैसे करेंगे। देखिए इसकी दो समीकरण बनेंगी, यानी कि हम सबसे पहले मान लेंगे कि माना एक मेज का दाम एक्स रुपया है तथा एक कुर्सी का दाम वाई रुपया है। तो इस प्रकार से देखिए पहली समीकरण बन जाएगी three x plus five y बराबर एक हज़ार कर लेंगे, ये समीकरण एक हो जाएगी। और फिर दूसरी समीकरण हो जाएगी five x plus two y बराबर नौ सौ सत्तर। इस तरीके से दो समीकरण बन जाएंगी और फिर दो समीकरणों को चाहे आप विलोपन विधि से हल कर लीजिए और चाहे प्रतिस्थापन विधि से हल कर लीजिए, दोनों से किसी से भी हल कर लीजिए तो आपका ये मान आ जाएगा, यानी कि एक कुर्सी का दाम एक सौ दस रुपये आ जाएगा और एक मेज का दाम एक सौ पचास रुपये आ जाएगा। तो इस प्रकार से आप किसी भी विधि से इसको हल कर सकते हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तैंतालीस, यदि दो अंकों की एक संख्या की दहाई का अंक इकाई के अंक से तीन कम है, यदि संख्या अंकों की जोड़ की चार गुनी हो तो वह संख्या क्या होगी। देखिए पहला ऑप्शन है चौदह, दूसरा ऑप्शन है पच्चीस, तीसरा ऑप्शन है छत्तीस और चौथा ऑप्शन है ज्ञात नहीं की जा सकती। तो देखिए इसका जो सा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा छत्तीस। देखिए इसमें कहा गया है कि यदि दो अंकों की एक संख्या की दहाई का अंक इकाई के अंक से तीन कम है, यदि संख्या अंकों की जोड़ की चार गुनी हो तो संख्या ज्ञात कीजिए। इसमें भी क्या करेंगे, दो समीकरण बना लेंगे, यानी कि सबसे पहले हम जो है मान लेंगे कि माना इकाई का अंक x तथा दहाई का अंक y है, उसके बाद फिर संख्या मान लेंगे x प्लस टेन वाई और उसके बाद फिर जो है प्रथम शर्त से और द्वितीय शर्त से दो समीकरण बना लेंगे और फिर दोनों समीकरणों को हल कर लेंगे और फिर एक्स वाई के जो मान निकलेंगे उन्हीं को जो है संख्या में रख देंगे, यानी कि जो x प्लस टेन वाई संख्या माने हैं उसमें रख देंगे। तो इस प्रकार से जो है वो संख्या निकल आएगी। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी हो जाएगा, यानी कि इसका जो सा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है समीकरण थ्री एक्स प्लस वाई बराबर चार और दूसरा समीकरण है एक्स प्लस टू वाई बराबर तीन का प्रतिस्थापन विधि से x एवं y का मान होगा। देखिए पहला ऑप्शन इसमें है x बराबर दो, दूसरा ऑप्शन है y बराबर पाँच और फिर देखिए सॉरी पहला ऑप्शन है x बराबर दो y बराबर पाँच, दूसरा ऑप्शन है x बराबर वन y बराबर एक और फिर देखिए तीसरा ऑप्शन है x बराबर चार y बराबर छः और फिर चौथा ऑप्शन है x बराबर दो y बराबर चार। तो देखिए इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, x बराबर वन और y बराबर वन, यानी कि दो समीकरण दिए हुए हैं और इन दोनों समीकरणों को कहा गया है प्रतिस्थापन विधि से हल करना। तो प्रतिस्थापन विधि आप लोगों को बताई गई है, उस विधि से आप इसको सॉल्व करिए और x बराबर वन और y बराबर वन इसका मान आ जाएगा। देखिए ये सवाल जो है इस स्क्रीन पर सॉल्व नहीं किए जा सकते क्योंकि इनका जो सॉल्यूशन है वो लंबा जाएगा, इसलिए इनको सॉल्व करके नहीं बताया जा रहा है। तो इस प्रकार से अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, फाइव देखिए minus five x square minus x plus four के गुणनखंड होंगे। देखिए पहला ऑप्शन है एक्स प्लस फाइव और टू एक्स माइनस वन, दूसरा ऑप्शन है एक्स प्लस थ्री और टू एक्स प्लस वन और तीसरा ऑप्शन है वन प्लस एक्स और फोर माइनस फाइव एक्स और फिर चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इसका जो सा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर देखिए कहा गया है कि five minus five x square minus x plus four के गुणनखंड क्या होंगे ये कहा गया है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो है x को तोड़ लेंगे, यानी कि जो चार है चार का पहले गुणा करेंगे पाँच से तो चार पंचे बीस हो जाएगा और बीस को, को तोड़ करके और जोड़ घटा करके हमको लाना है क्या एक। फिर यहाँ पर देखिए हो जाएगा माइनस का फाइव एक्स स्क्वायर और फिर जो है हो जाएगा माइनस का पाँच चौक बीस होता है, यानी कि इस तरीके से कर दिया जाए फाइव एक्स माइनस का और प्लस का हो जाएगा फोर एक्स। तो यहाँ पर देखिए फाइव एक्स में से फोर एक्स घटाएंगे तो माइनस का एक्स आ जाएगा, तो इस प्रकार से माइनस का एक्स हिलाना था और यहाँ पर हो जाएगा प्लस का फोर, इस तरीके से कर लेंगे। अब यहाँ से देखिए फाइव एक्स कॉमन ले लेंगे तो यहाँ पर देखिए बचेगा जो है एक और यहाँ पर बचेगा सॉरी यहाँ पर बचेगा एक्स, क्योंकि जो है फाइव एक्स कॉमन लेंगे तो यहाँ पर देखिए एक्स स्क्वायर है तो यहाँ पर देखिए एक्स बच जाएगा और फिर यहाँ पर माइनस का वन बच जाएगा और इसमें देखिए प्लस का फोर कॉमन लेंगे तो यहाँ पर बचेगा देखिए एक्स प्लस वन और यहाँ पर देखिए यहाँ पर भी जो है प्लस बचेगा क्योंकि जो है माइनस आगे कॉमन लिए हैं तो इसलिए प्लस बचेगा। और यहाँ से देखिए अब x प्लस वन कॉमन ले लेंगे और यहाँ से बच जाएगा माइनस का फाइव एक्स और प्लस का फोर। तो इस प्रकार से देखिए इस फोर को अगर आगे लिख लें और इसको पीछे लिख लें तो देखिए इस ऑप्शन से मैच कर जाएगा, यानी कि इसका जो सा ऑप्शन है वो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है समीकरण four x square plus five x plus one के गुणनखंड होंगे। देखिए four x square plus five x plus one के गुणनखंड करने हैं तो यहाँ पर देखिए पहला ऑप्शन है x plus five two x minus one और फिर दूसरा ऑप्शन है x plus three two x plus one और फिर तीसरा ऑप्शन है फोर एक्स प्लस वन और एक्स माइनस वन और फिर चौथा ऑप्शन है x plus one three x plus one. तो देखिए इसका कोई भी ऑप्शन सही नहीं है क्योंकि यहाँ पर देखिए सही ऑप्शन इसका कोई दिया नहीं, यानी कि इसमें अगर प्लस लगा होता तो इसका ये ऑप्शन सही मान लिया जाता, क्योंकि यहाँ पर देखिए four x square plus five x plus one दिया गया है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे कि वन का गुणा फोर से करेंगे और फिर उसके गुणनखंड करेंगे और जोड़ घटा करके हमको पाँच लाना है। तो कुल मिला करके हम जो है चार में एक जोड़ करके पाँच ला सकते हैं। तो यहाँ पर इस तरीके से इसको किया जा सकता है कि four x square plus four x और प्लस एक्स और प्लस का वन, इस तरीके से इसको तोड़ा जा सकता है। और यहाँ से देखिए फोर एक्स कॉमन लेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा एक्स प्लस का वन और फिर जो है यहाँ पर देखिए प्लस का वन कॉमन लेंगे तो यहाँ पर देखिए एक्स प्लस वन हो जाएगा और फिर यहाँ पर देखिए इन दोनों में फिर एक्स प्लस वन कॉमन हो जाएगा और फिर जो है यहाँ से बचेगा फोर एक्स प्लस वन। तो इस प्रकार से देखिए इसका जो सा ऑप्शन है वो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा फोर एक्स प्लस वन और एक्स प्लस वन। इसके अलावा और कोई ऑप्शन इसका सही नहीं हो सकता है। तो इस प्रकार से इसमें जो सही ऑप्शन है वो नहीं दिया गया है। यहाँ पर अगर प्लस लगा दिया जाए तो ये ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, यानी कि कुल मिलाकर के ये कहा जा सकता है कि क्वेश्चन यहाँ पर गलत दिया हुआ है या इसका सही ऑप्शन जो है वो नहीं दिया गया है। तो अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है वृत्त का क्षेत्रफल। देखिए वृत्त के क्षेत्रफल का सूत्र है, वृत्त के क्षेत्रफल का सूत्र बताना है। तो यहाँ पर देखिए पहला ऑप्शन है व्यास बराबर सॉरी व्यास बटे दो, दूसरा ऑप्शन है टू पाई आर, तीसरा ऑप्शन है पाई आर स्क्वायर और चौथा ऑप्शन है पाई आर क्यूब।
तो देखिए इसका जो सा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा पाई आर स्क्वायर. देखिए वृत्त के क्षेत्रफल का सूत्र होता है पाई आर स्क्वायर और वृत्त की परिधि का फार्मूला होता है टू पाई आर. तो ये विशेष रूप से आप लोग याद रखना, वृत्त के क्षेत्रफल का फार्मूला होगा पाई आर स्क्वायर. अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृत्ताकार मैदान की बाह्य त्रिज्या आर वन व आंतरिक त्रिज्या are to है, वृत्ताकार मैदान का क्षेत्रफल होगा। तो देखिए यहाँ पर वृत्ताकार मैदान के क्षेत्रफल जो है क्षेत्रफल ज्ञात करना है और यहाँ पर जो है बाह्य त्रिज्या आर वन और आंतरिक त्रिज्या are to दी हुई है। तो देखिए पहला इसका ऑप्शन है pi R one square minus R two square और फिर दूसरा ऑप्शन दिया हुआ है पाई आर वन स्क्वायर, फिर तीसरा ऑप्शन दिया हुआ है pi R one square plus R two square और फिर चौथा ऑप्शन दिया हुआ है पाई are to square. तो देखिए इसका जो फर्स्ट ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा pi R one square minus R two square, क्योंकि देखिए वृत्त के क्षेत्रफल का फार्मूला पाई आर स्क्वायर होता है और यहाँ पर देखिए बाह्य त्रिज्या दी हुई है आर वन और आंतरिक त्रिज्या दी हुई है are to. तो यहाँ पर देखिए जो है वृत्ताकार मैदान का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा pi R one square minus R two square, यानी कि इसका जो फर्स्ट ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि एक वृत्ताकार मैदान की त्रिज्या सात मीटर है तो मैदान का क्षेत्रफल होगा। यदि एक वृत्ताकार मैदान की त्रिज्या सात मीटर है तो जो है मैदान का क्षेत्रफल होगा, यानी कि क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो देखिए यहाँ पर पहला ऑप्शन है बाईस मीटर स्क्वायर और फिर दूसरा ऑप्शन है एक सौ चौवन मीटर स्क्वायर और फिर तीसरा ऑप्शन है उनचास वर्ग मीटर और चौथा ऑप्शन है चौवालीस वर्ग मीटर। तो देखिए इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा एक सौ चौवन वर्ग मीटर, क्योंकि देखिए यहाँ वृत्ताकार मैदान की त्रिज्या दी हुई है और मैदान का क्षेत्रफल निकालना है। तो देखिए मैदान के क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होगा, चूँकि मैदान वृत्ताकार है तो यहाँ पर वृत्त के क्षेत्रफल का फार्मूला लगाएंगे और वृत्त के क्षेत्रफल का फार्मूला होता है पाई आर स्क्वायर. तो यहाँ पर देखिए जो आर है वो कितना दिया हुआ है, सात दिया हुआ है। तो यहाँ पर देखिए बाईस बटे सात रखेंगे पाई का मान और गुणे कर देंगे यहाँ पर देखिए सात का स्क्वायर यानी सात सत्ता उनचास हो जाएगा। अब यहाँ सात से इसको काट देंगे तो सात सत्ता उनचास हो जाएगा और फिर यहाँ पर देखिए जो है सात का बाईस से गुणा कर देंगे तो देखिए सात दूनी चौदह, चौदह का चार और सात दूनी चौदह और एक पंद्रह यानी कि एक सौ चौवन हो जाएगा, यानी कि एक सौ चौवन वर्ग मीटर जो आया है यही इसका सही आंसर हो जाएगा, यानी कि इसका बा ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि एक वृत्त का क्षेत्रफल 616 वर्ग मीटर है इसका व्यास होगा। यदि एक वृत्त का क्षेत्रफल 616 वर्ग मीटर है तो इसका व्यास होगा। तो देखिए पहला ऑप्शन है इसका चौदह मीटर, दूसरा ऑप्शन है देखिए दूसरा ऑप्शन है अट्ठाईस मीटर, तीसरा ऑप्शन है छप्पन मीटर और चौथा ऑप्शन है एक सौ बारह मीटर। तो फटाफट इसका सही आंसर आप लोग दीजिए। तो देखिए इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। देखिए वृत्त का क्षेत्रफल यहाँ पर दिया हुआ है, देखिए कैसे सॉल्व करेंगे इसको। तो देखिए वृत्त का जो क्षेत्रफल हो दिया हुआ है 616 वर्ग मीटर और इसका व्यास ज्ञात करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर वृत्त के क्षेत्रफल का फार्मूला लगाएंगे। तो देखिए वृत्त के क्षेत्रफल का फार्मूला होता है पाई आर स्क्वायर। तो देखिए पाई आर स्क्वायर बराबर कितना दिया हुआ है 616, यहाँ पर इस तरीके से लिख लेंगे। और उसके बाद फिर देखिए यहाँ से हम त्रिज्या निकाल लेंगे, यानी कि आर स्क्वायर बराबर हो जाएगा 616। और फिर देखिए यहाँ पर जो है पाई का मान रखेंगे बाईस बटे सात और उधर जब जाएगा तो यहाँ पर देखिए सात गुणे में हो जाएगा और बाईस जो है वो बटे में हो जाएगा। अब यहाँ पर इसको ग्यारह से सरल कर लेंगे तो देखिए ग्यारह दुन्ना बाईस हो जाएगा और यहाँ पर इसको ग्यारह से काटेंगे तो ग्यारह पच्चे पचपन हो जाएगा और फिर ग्यारह छक्का छाछठ हो जाएगा, यानी कि ऊपर आ जाएगा छप्पन। और अब जो है छप्पन को भी दो से सरल कर लेंगे तो यहाँ पर देखिए दो दुन्ना चार हो जाएगा और दो अट्ठे सोलह हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर आ जाएगा अट्ठाईस। तो इस प्रकार से देखिए अट्ठाईस आ गया है। अट्ठाईस का क्या करेंगे, सात से गुणा करेंगे। तो देखिए अट्ठाईस का जब सात से गुणा करेंगे तो कितना आएगा, यहाँ पर देखिए सतवट छप्पन, छप्पन का छः आ जाएगा देखिए, और उसके बाद फिर सात दूनी चौदह और चौदह और पाँच उन्नीस, यानी कि एक सौ छियानवे आ जाएगा। और फिर देखिए यहाँ पर ये आर स्क्वायर बराबर आया है एक सौ छियानवे और जब आर मान निकालेंगे तो आर क्या हो जाएगा, अंडर रूट एक सौ छियानवे हो जाएगा। और फिर जो है आर बराबर एक सौ छियानवे का वर्गमूल निकालेंगे तो एक सौ छियानवे का वर्गमूल आएगा चौदह, यानी कि आर का मान जो है कितना आ गया चौदह, यानी कि त्रिज्या यहाँ पर चौदह आ चुकी है। और निकालना क्या है, निकालना इसका व्यास है। यहाँ पर देखिए कहा गया इसका व्यास होगा, तो देखिए व्यास जो होता है वो त्रिज्या का दो गुना होता है, तो चौदह दुना क्या हो जाएगा अट्ठाईस, यानी कि त्रिज्या का दो गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा अट्ठाईस हो जाएगा। तो इस प्रकार से इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इक्यावन, एक साइकिल के पहिए की त्रिज्या सात मीटर है, सौ चक्कर लगाने में पहिया कितनी दूरी तय करेगा। एक साइकिल के पहिए की त्रिज्या सात मीटर है, सौ चक्कर लगाने में पहिया कितनी दूरी तय करेगा। देखिए पहला ऑप्शन है चार सौ मीटर, दूसरा ऑप्शन है चार सौ दस मीटर, तीसरा ऑप्शन है चार सौ तीस मीटर और चौथा ऑप्शन है चौवालीस सौ मीटर।
तो देखिए इसका जो द ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा चौवालीस सौ मीटर। देखिए यहाँ पर कहा गया है कि साइकिल के पहिए की त्रिज्या सात मीटर है तो सौ चक्कर लगाने में पहिया कितनी दूरी तय करेगा। तो देखिए यहाँ पर साइकिल के पहिए की त्रिज्या दी हुई है, तो यहाँ पर देखिए अगर पहिए की जो परिधि है वो अगर निकाल ली जाए तो यहाँ पर एक चक्कर में वो कितनी दूरी तय करेगी ये निकल आएगा, और फिर उसको जो है सौ से गुणा कर देना है तो सौ चक्कर में वो कितनी दूरी तय करेगी वो यहाँ पर निकल आएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले हम क्या करेंगे कि पहिए की परिधि निकाल लेंगे। तो देखिए परिधि का फार्मूला क्या होता है, तो परिधि का फार्मूला होता है टू पाई are, यानी कि पहिए की परिधि ये हो जाएगी। तो देखिए यहाँ पर टू इंटू बाईस बटे सात हो जाएगा पाई का मान, और फिर गुणे यहाँ पर देखिए त्रिज्या दी हुई है देखिए सात मीटर, तो यहाँ पर त्रिज्या की जगह पर सात रख देंगे। अब सात से सात कैंसिल हो जाएगा और बाईस दुन्ना हो जाएगा चौवालीस, यानी कि यहाँ पर जो परिधि निकली है पहिए की वो कितनी निकली है, चौवालीस मीटर। अब देखिए जो परिधि निकली है वही एक चक्कर में तय की गई दूरी होगी। तो यहाँ पर देखिए एक चक्कर में वो चौवालीस मीटर दूरी तय करती है, यानी कि जो पहिया है तो सौ चक्कर लगाने में पहिया कितनी दूरी तय करेगी, तो यहाँ पर इसको चौवालीस को सौ से गुणा कर देंगे तो यहाँ पर देखिए चौवालीस सौ मीटर इसका सही ऑप्शन हो जाएगा, यानी कि इसका जो द ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है चतुर्भुज के चारों कोणों का योगफल होता है। चतुर्भुज के चारों कोणों का योगफल होता है। तो देखिए इसका पहला ऑप्शन है एक समकोण, दूसरा ऑप्शन है दो समकोण, तीसरा ऑप्शन है चार समकोण, तीसरा और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इसका जो सा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा चार समकोण। देखिए कोई भी चतुर्भुज हो अगर उसके चारों कोणों का योगफल कहा जाए तो उसके चारों कोणों का योगफल हमेशा चार समकोण के बराबर होता है, या कह लीजिए तीन सौ साठ डिग्री होता है। तो ये आप लोग अच्छे समझ लीजिए कि कोई भी चतुर्भुज दिया हो, कैसा भी बना हो, अगर उसके चारों अंतःकोणों का योग कहा जाए तो चारों अंतःकोणों का योग जो है चार समकोण या तीन सौ साठ डिग्री कह सकते हैं कि चार समकोण या तीन सौ साठ डिग्री उसका होगा योगफल जो है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है चतुर्भुज की वह दो भुजाएं जिनका एक उभयनिष्ठ अंत बिंदु होता है कहलाती हैं। चतुर्भुज की वह दो भुजाएं जिनका एक उभयनिष्ठ अंत बिंदु होता है कहलाती हैं। तो देखिए पहला ऑप्शन है सम्मुख भुजाएं, दूसरा ऑप्शन है क्रमागत भुजाएं, तीसरा ऑप्शन है विकर्ण और चौथा ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो देखिए इसका जो बा ऑप्शन है वो राइट आंसर हो जाएगा क्रमागत भुजाएं। देखिए यहाँ पर कहा गया है कि चतुर्भुज की वह दो भुजाएं जिनका एक उभयनिष्ठ अंत बिंदु होता है कहलाती हैं। तो देखिए कोई भी चतुर्भुज मान लीजिए इस तरीके से बनाएंगे तो इस तरीके से देखिए दो भुजाएं जो हैं इस तरीके से यहाँ पर देखिए एक अंत बिंदु होगा, देखिए उभयनिष्ठ अंत बिंदु, क्योंकि इस भुजा का यहाँ पर देखिए एक बिंदु है और इस भुजा का यहाँ पर एक बिंदु है और ये दोनों अंत बिंदु हैं और ये दोनों भुजाओं पर पड़ रहे हैं, तो ये भुजाएं क्या कहलाएंगी, तो ये क्रमागत भुजाएं कहलाएंगी। यानी कि यहाँ से देखिए इस तरीके से ये और इसके बाद क्रम से ये भुजा पड़ रही, तो इस प्रकार से ये क्रमागत भुजाएं कहलाती है। यानी कि इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है चतुर्भुज के अंतःकोण होते हैं। देखिए यहाँ अंत कोण लिखा है लेकिन अंत कोण नहीं, अंतःकोण होते हैं। देखिए पहला ऑप्शन है दो और दूसरा ऑप्शन है तीन, तीसरा ऑप्शन है चार, चौथा ऑप्शन है आठ। चतुर्भुज के अंतःकोण कितने होते हैं? तो देखिए इसका जो सा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा चार, क्योंकि चतुर्भुज के चार अंतःकोण होते हैं, त्रिभुज के तीन अंतःकोण होते हैं। तो ये आप लोग अच्छे समझ लीजिए। अंतःकोण का मतलब देखिए कोई भी चतुर्भुज मान लीजिए इस तरीके से बना हुआ है तो इसके अंदर कितने कोण होंगे, तो यहाँ पर देखिए एक कोण ये है, एक ये है, एक ये है और एक ये है, यानी कि तीन अंतःकोण जो है त्रिभुज में होते हैं और चतुर्भुज में चार अंतःकोण होते हैं। तो इस प्रकार से यहाँ पर त्रिभुज में भी देख लीजिए, देखिए एक ये कोण हो गया, एक ये कोण हो गया और एक ये कोण हो गया। तो त्रिभुज में पूछा जाए तो तीन अंतःकोण होते हैं और चतुर्भुज में चार अंतःकोण होते हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है चतुर्भुज में संरेख होते हैं कोई भी। देखिए पहला ऑप्शन है दो बिंदु, दूसरा ऑप्शन है तीन बिंदु और तीसरा ऑप्शन है चार बिंदु और चौथा ऑप्शन है छः बिंदु। तो देखिए इसका जो आ ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा दो बिंदु। देखिए कहा गया यहाँ पर चतुर्भुज में संरेख होते हैं। संरेख का मतलब एक ही रेखा पर पड़ते हो तो उन्होंने क्या उन्हें क्या कहते हैं, संरेख बिंदु कहते हैं। तो यहाँ पर कहा गया है चतुर्भुज में संरेख होते हैं कोई भी दो बिंदु, यानी कि इस तरीके से मान लीजिए दो बिंदु हैं और इस तरीके से ये देखिए संरेख इस तरीके से माना जाएगा तो ये संरेख होते हैं। तो इस प्रकार से इसका जो आ ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा दो बिंदु। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है चतुर्भुज की रचना में आवश्यक बिंदु हैं। चतुर्भुज की रचना में आवश्यक बिंदु हैं। तो देखिए पहला ऑप्शन इसका चार भुजाएं दोनों विकर्ण ज्ञात होना, दूसरा ऑप्शन है तीन भुजाएं दोनों विकर्ण ज्ञात होना, तीसरा ऑप्शन है चार भुजाएं तथा एक कोण ज्ञात होना और चौथा ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो देखिए इसका जो लास्ट वाला ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर देखिए सा सा दो जगह पर दिया हुआ, लेकिन ये सा नहीं ये दा है, तो इस प्रकार से इसका जो दा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। यानी कि यहाँ पर कहा गया कि चतुर्भुज की अगर रचना हमें करनी हो तो उसके लिए आवश्यक बिंदु क्या है। तो यहाँ पर देखिए अगर चार भुजाएँ और दोनों विकर्ण दिए हों तब भी रचना की जा सकती है, तीन भुजाएँ दोनों विकर्ण ज्ञात हों तब भी रचना की जा सकती है और चार भुजाएँ तथा एक कोण अगर दिया है तब भी उसकी रचना की जा सकती है। तो इस प्रकार से इसका जो द ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, समांतर चतुर्भुज के सभी अंतःकोणों का योगफल होता है। समांतर चतुर्भुज के सभी अंतःकोणों का योगफल होता है। देखिए पहला ऑप्शन इसका 90 डिग्री, दूसरा ऑप्शन है 240 डिग्री, तीसरा ऑप्शन है 270 डिग्री और चौथा ऑप्शन है 360 डिग्री। तो देखिए इसका जो द ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा 360 डिग्री। अभी आप लोगों को बता चुके हैं कि चतुर्भुज कैसा भी हो, अगर उसके अंतःकोणों के योगफल की बात की जा रही है तो आप चार समकोण या 360 डिग्री उसको कह सकते हैं। तो वहाँ पर देखिए चार समकोण दिया हुआ था और यहाँ पर 360 डिग्री दिया गया है, तो दोनों का मतलब एक ही है। चार समकोण का मतलब एक समकोण का मतलब 90 डिग्री होता है और चार समकोण का मतलब देखिए नौ चौक छत्तीस यानी कि 360 डिग्री हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप चार समकोण भी कह सकते हैं और 360 डिग्री भी कह सकते हैं। तो कोई भी चतुर्भुज दिया है उसके अंतःकोणों की अगर बात की जाए तो चारों अंतःकोणों का योगफल कितना हो जाएगा, 360 डिग्री हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सम चतुर्भुज के कोण होते हैं। सम चतुर्भुज के कोण होते हैं। तो देखिए इसका पहला ऑप्शन है बराबर, दूसरा ऑप्शन है समान, तीसरा ऑप्शन है समकोण और चौथा ऑप्शन है सम्मुख कोण बराबर। तो देखिए इसका जो द ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, सम्मुख कोण बराबर। देखिए सम चतुर्भुज के जो कोण होते हैं वो सम्मुख कोण बराबर होते हैं, यानी कि मान लीजिए इस तरीके से कोई कोण अगर बना हुआ है इस तरीके से देखिए तो ये सम्मुख कोण माना जाएगा और इसके सम्मुख कोण जो ये कोण है ये ये कोण इस कोण के बराबर होगा और ये कोण इस कोण के बराबर होगा। इसकी जो समचतुर्भुज की मेन परिभाषा होती है वो क्या होती है कि सम्मुख कोण इसके बराबर होते हैं और चारों भुजाएं बराबर होती हैं। और देखिए मान लीजिए इस तरीके से कोई जो है चतुर्भुज बना है तो ये क्या हो जाएगा, वर्ग हो जाएगा, यानी कि चारों भुजाएं बराबर हों और जो इसके चारों कोण हैं वो चारों कोण अगर नाइन्टी डिग्री के हों तो क्या हो जाएगा, तो वो हो जाएगा जो है वर्ग। और जब जो है समचतुर्भुज की बात की जाए तो समचतुर्भुज में चारों भुजाएं बराबर होती हैं और सम्मुख कोण जो हैं वो बराबर होते हैं, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि जो है ये सीधा कोण इस तरीके से यानी कि समकोण बनाए। अगर समकोण बनेंगे तो ये क्या हो जाएगा, वर्ग हो जाएगा। और यही अगर इस तरीके से थोड़ा सा टेढ़ा बना हुआ है तो ये वर्ग नहीं कहा जाएगा, ये क्या कहा जाएगा, समचतुर्भुज कहा जाएगा। तो इस प्रकार से इसका जो द ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, सम्मुख कोण बराबर होते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ग की भुजाएं होती हैं। वर्ग की भुजाएं होती हैं। देखिए पहला ऑप्शन है केवल दो सम्मुख भुजाएं बराबर होती हैं, दूसरा ऑप्शन है सभी बराबर होती हैं, तीसरा ऑप्शन है सभी असमान होती हैं और चौथा ऑप्शन है केवल दो आसन्न भुजाएं बराबर।
तो देखिए इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, सभी बराबर। अभी आप लोगों को ऊपर बता भी चुके हैं कि वर्ग की जो होती हैं वो चारों भुजाएं बराबर होती हैं। देखिए सम चतुर्भुज की भी चारों भुजाएं बराबर होती हैं, लेकिन इसके जो सम चतुर्भुज होता है इसके सम्मुख कोण जो है वो बराबर होते हैं। लेकिन जो है अगर इस तरीके से सीधा इस तरीके से बना दिया जाए, यानी कि प्रत्येक कोण 90 डिग्री का हो, तो इसको जो है वर्ग बोलेंगे। और इस तरीके से मान लीजिए टेढ़ा बना हुआ है, यानी कि आमने सामने की भुजाएं समांतर बनी हुई हैं और सारी भुजाएं बराबर हैं, तो इसको क्या बोलेंगे, इसको सम चतुर्भुज बोलेंगे। तो इस प्रकार से जो है आप लोग सम चतुर्भुज और वर्ग में अंतर समझ गए होंगे। तो इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर साठ, आयत के विकर्ण परस्पर होते हैं। आयत के विकर्ण परस्पर होते हैं, लंब पहला ऑप्शन है, दूसरा ऑप्शन बराबर, तीसरा ऑप्शन है असमान, चौथा ऑप्शन है समांतर। तो देखिए इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, बराबर। देखिए कहा गया है कि आयत के विकर्ण परस्पर होते हैं, तो यहाँ पर जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि आयत जो होता है उसकी क्या होती हैं, सम्मुख भुजाएं बराबर होती हैं, यानी कि आमने सामने की जो भुजाएं होती हैं वो बराबर होती हैं और चारों भुजाएं बराबर नहीं होती हैं। और इसका जो प्रत्येक कोण होता है वो 90 डिग्री का होता है। ये जो है आयत की कंडीशन होती है। और यहाँ पर देखिए कहा गया है कि आयत के विकर्ण परस्पर होते हैं, तो देखिए इसके जो विकर्ण होते हैं ये आपस में बराबर होते हैं। इस तरीके से देखिए ये विकर्ण जो हैं ये आपस में बराबर दिखाई दे रहे हैं। तो इस प्रकार से इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी चतुर्भुज में सम्मुख भुजाओं का एक युग्म परस्पर समांतर है, चतुर्भुज होगा। किसी चतुर्भुज में सम्मुख भुजाओं का एक युग्म परस्पर समांतर है, चतुर्भुज होगा। देखिए पहला ऑप्शन है समलंब, दूसरा ऑप्शन है आयत, तीसरा ऑप्शन है वर्ग और चौथा ऑप्शन है समचतुर्भुज। तो देखिए इसका जो आ ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, समलंब। देखिए यहाँ पर कहा गया है कि किसी चतुर्भुज में सम्मुख भुजाओं का एक युग्म परस्पर समांतर है तो चतुर्भुज होगा। तो देखिए एक युग्म अगर परस्पर समांतर होगा तो वो क्या कहलाएगा, समलंब कहलाएगा। देखिए इस तरीके से मान लीजिए एक ये समांतर भुजा है और ये इसके इस तरीके से समांतर है, लेकिन यहाँ पर देखिए इस तरीके से मान लीजिए बना हुआ, तो ये क्या होगा, ये समलंब चतुर्भुज होगा। यानी कि कोई दो भुजाएं उसके समांतर हों और दो भुजाएं समांतर ना हो तो उसको क्या बोलेंगे, उसको समलंब बोलेंगे। तो इस प्रकार से इसका जो आ ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ग की चारों भुजाएं होती हैं। वर्ग की चारों भुजाएं होती हैं। देखिए पहला ऑप्शन है असमान, दूसरा ऑप्शन है समान, तीसरा ऑप्शन है तिरछी और चौथा ऑप्शन है केवल दो समान।
तो देखिए इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा समान, क्योंकि यहाँ पर कहा गया है कि वर्ग की चारों भुजाएं होती हैं। तो अभी आप लोगों को ऊपर बता भी चुके हैं कि जो है वर्ग जो होता है उसकी चारों भुजाएं इस तरीके से देखिए बराबर होती हैं। तो ये क्या हो जाएगा, ये वर्ग हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है समांतर चतुर्भुज के सम्मुख कोण होते हैं। समांतर चतुर्भुज के सम्मुख कोण होते हैं। तो यहाँ पर देखिए पहला ऑप्शन है बराबर, दूसरा ऑप्शन है असमान, तीसरा ऑप्शन समकोण, चौथा ऑप्शन है विपक्षी। तो देखिए इसका जो आ ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा बराबर। समांतर चतुर्भुज के सम्मुख कोण होते हैं तो वो होते हैं बराबर। देखिए समांतर चतुर्भुज इस तरीके से बनता है, यानी कि इसकी जो आमने सामने की भुजाएं होती हैं वो दोनों जो है, यानी कि ये भी इसके समांतर होती है और ये इसके समांतर होती है, यानी कि इसमें जो दो भुजाओं का युग्म होता है दोनों युग्म जो है समांतर होते हैं। अगर एक युग्म जो है समांतर होता है तो समलंब चतुर्भुज कहलाता है, और अगर दोनों युग्म जो है समांतर होते हैं तो उसको क्या बोलते हैं, समांतर चतुर्भुज बोलते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये इसके समांतर है और ये वाली जो है इसके समांतर है। तो इस प्रकार से ये समांतर चतुर्भुज होता है। और यहाँ पर कहा गया है कि समांतर चतुर्भुज के सम्मुख कोण होते हैं। तो देखिए ये कोण जो है इस कोण के बराबर होता है और ये कोण जो है वो इस कोण के बराबर होता है। तो इस प्रकार से इसके सम्मुख कोण जो होते हैं वो बराबर होते हैं। तो इसका जो आ ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौंसठ, चतुर्भुज के प्रकार हैं। चतुर्भुज के प्रकार हैं। देखिए पहला ऑप्शन समलंब चतुर्भुज, दूसरा ऑप्शन है समांतर चतुर्भुज और तीसरा ऑप्शन है सम चतुर्भुज और चौथा ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो देखिए सभी को पता होगा कि ये सब जो है चतुर्भुज के ही प्रकार हैं। तो इसका जो द ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। फिर आगे बढ़ जाते हैं, क्योंकि देखिए जो समलंब चतुर्भुज है वो भी एक चतुर्भुज है, समांतर चतुर्भुज भी चतुर्भुज है, यानी कि ये सारे चतुर्भुज के ही प्रकार हैं। तो इस प्रकार से इसका जो द ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, आयत एक चतुर्भुज है। आयत एक चतुर्भुज है। यहाँ पर देखिए पहला ऑप्शन दिया हुआ समलंब, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ समांतर, तीसरा ऑप्शन दिया हुआ सम चतुर्भुज और चौथा ऑप्शन दिया हुआ इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा समांतर, क्योंकि आयत जो है, आयत में अभी जो है आप लोगों को बताए हैं कि जो है चतुर्भुज के आमने सामने की दोनों भुजाएं यानी कि दोनों युग्म समांतर होने चाहिए। तो जो आयत होता है इस तरीके से देखिए आयत बनता है इस तरीके से, मान लीजिए ये आयत इस तरीके से बनता है, तो इसमें जो है ये भुजा इसके समांतर होती है और ये भुजा इसके समांतर होती है, तो ये, ये एक समांतर चतुर्भुज होता है। और जो है इसको, इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि आयत एक क्या है, समांतर चतुर्भुज है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है किसी चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोण होते हैं। किसी चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोण होते हैं। देखिए पूरक पहला ऑप्शन है, दूसरा ऑप्शन संपूरक, तीसरा ऑप्शन है न्यून कोण, चौथा ऑप्शन है अधिक कोण।
तो देखिए इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा संपूरक। देखिए कहा गया कि किसी चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोण होते हैं, तो देखिए किसी चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोणों का योग 180 डिग्री होता है। और संपूरक की परिभाषा होती है कि जब दो कोणों का योग 180 डिग्री होता है तो वह दोनों कोण जो है एक दूसरे के क्या कहलाते हैं, संपूरक कहलाते हैं। तो इस प्रकार से यहाँ पर देखिए जो है चतुर्भुज के, चक्रीय चतुर्भुज के जो सम्मुख कोण होते हैं उनका योग जो है वो 180 डिग्री के बराबर होता है, यानी कि इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोणों का योग होता है। चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोणों का योग होता है। देखिए ऊपर जो क्वेश्चन दिया हुआ था उसमें दिया हुआ था किसी चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोण होते हैं, तो यहाँ पर देखिए आंसर हो जाएगा संपूरक। और यहाँ पर कहा गया है कि सम्मुख कोणों का योग होता है, तो देखिए सम्मुख कोणों का योग संपूरक भी कह सकते हैं। इसका संपूरक का मतलब होता है योग 180 डिग्री होता है। और यहाँ पर देखिए डायरेक्ट 180 डिग्री लिखा हुआ, तो यहाँ पर इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोणों का योग कितना होता है 180 डिग्री, यानी कि इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है चक्रीय चतुर्भुज ए बी सी डी की ए बी भुजा को ई तक बढ़ाया गया। यहाँ पर देख लीजिए ए बी भुजा को ई तक बढ़ाया गया है। यदि कोण डी, यहाँ पर देखिए ये कोण दिया हुआ है, कोण डी 120 डिग्री हो तो सी बी ई का मान ज्ञात कीजिए। सी बी ई यानी कि ये कोण जो है हमको ज्ञात करना है। तो यहाँ पर देखिए इसके लिए एक परिमेय है कि जो चक्रीय चतुर्भुज का बहिष्कोण होता है, बहिष्कोण का मतलब देखिए ये सब जो है ये अंतःकोण है, ये कोण जो है ये सब क्या है, अंतःकोण है। और ये भुजा मान लीजिए आगे तक बढ़ाई गई तो ये बहिष्कोण है, ये भुजा अगर आगे तक बढ़ा दी जाए तो ये बहिष्कोण है, इसी तरीके से ये आगे तक बढ़ा दी जाए तो ये बहिष्कोण है, ये आगे तक बढ़ा दी जाए तो इस तरीके से ये बहिष्कोण है। तो देखिए जो चक्रीय चतुर्भुज होता है, चक्रीय चतुर्भुज का बहिष्कोण अपने सुदूर अंतःकोण के बराबर होता है। सुदूर का मतलब जो सबसे दूर हो उस अंतःकोण के बराबर होता है, ये एक परिमेय होती है। तो यहाँ पर जैसे ये कोण है तो ये कोण देखिए इस कोण के देखिए ये नज़दीक पड़ रहा है, ये नज़दीक पड़ रहा है, ये नज़दीक पड़ रहा है और ये जो कोण है ये सबसे दूर पड़ रहा है। तो चक्रीय चतुर्भुज का बहिष्कोण अपने सुदूर अंतःकोण के योग अंतःकोण के बराबर होता है। तो यहाँ पर देखिए अंतःकोण यहाँ पर चार हैं, लेकिन चारों में जो ये कोण है ये सबसे दूर है, तो सुदूर अंतःकोण के बराबर होता है। तो यहाँ पर देखिए जो सबसे दूर है वो कौन सा कोण है, ये कोण है, तो इसके बराबर हो जाएगा, यानी कि इस कोण का मान भी 120 डिग्री हो जाएगा। तो देखिए इसके ऑप्शन जो दिए हुए हैं तो वो क्या हैं, 120 डिग्री हैं, 60 डिग्री हैं, 180 डिग्री हैं और 270 डिग्री हैं। तो इस प्रकार से इसका जो आ ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, एक सौ बीस डिग्री। इसको आप लोग अच्छे से समझ लेना क्योंकि इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो इस प्रकार से आज के सारे क्वेश्चन समाप्त होते हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। दोस्तों यदि हमारा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और ये चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे हमारे आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।